उपर उठने में बक्त तो लगता है चाहे फिर सूरज ही के उना हो हाई मैं सूरज राम राजपूत डियेवी इंटर कॉलेज आलीपुर खेडा से आपके लिए लेकर उपस्ते दें कच्छा नौ गड़त टौफिक है संख्या पद्दती इसके अंतरगत आप देखेंगे पार्ट नंबर टू में समसंख्याएं समसंख्याएं समसंख्याओं की परिवासा से आप बहुत अच्छी तरीके से परचित होंगे के समसंख्याएं कौन सी होती हैं, किने कहते हैं, आईए देखते हैं, समसंख्याओं की परिवासा लिखाने की क्या आवा सकता है, चलिए मैं लिखा देता हूँ उन पूरांक संख्याओं का समूह जो दो से पूरते हैं, बिभाजित हो अर्थात दो से भाग देने पर भाग फल पूरांक तथा सेस फर सुन्ने हो समसंख्याओं कहलाती हैं, इसे ए से प्रदर्सित करते हैं, इसे ए से प्रदर्सित करते हैं, इ बरावर माइनस इनफाइनाइड डोट डोट माइनस के छे माइनस के चार माइनस के दो जी रो दो चार छे आठ डोट डोट ये क्या हैं, समसंख्याओं का समू है, अब कोई-कोई ये कहता है कि समसंख्याओं सबसे छोटी समसंख्याओं कितनी होती हैं, दो होती हैं, लेकिन समसंख्याओं तो ये सभी हैं, समसंख्याओं, अब इसी की जगे आप एक एडिंग और डालेंगे, वो क्या डालेंगे? सम प्राकृत संख्याय सम प्राकृतिक संख्याय सम प्राकृतिक संख्याय सभी सम पूरांक सभी सम पूरांक संख्याओं का समुव जो दो से प्रारंभो तथा आरोही क्रम में दो से प्रारंभो तथा आरोही क्रम में हो सम प्राक्रतिक संख्याएं कहलाती है इसे इप्लस से प्रदर्सित करते हैं इप्लस बरावर दो, चार, छे, आठ, दस, बार, चौदे, सोले, अठार, इस तरीके से ये आगे बढ़ेंगी ये क्या कहलाती है सम प्राक्रत संख्याएं सम संख्याएं आपके समझ मा आ गई सम संख्याएं सम संख्याएं उन पूरांक संख्याएं का समुव जो दो से पूरते आप वाजित हो अर्थात दो से भाग देने पर भाग फल पूरांक तथा सेस पर सूने प्राप तो सम संख्याएं कहलाती है तो माइनस की भी हो सकती है प्लस की भी हो सकती है और सून भी हो सकता है ऐसे ही आप अगली एडिंग डालेंगे विसम संख्या है बेसम संख्या है बेसम संख्या का समू जो दो से पूरते बिभाजित विवाजित नहीं होती है अर्थात दो से भाग देने पर भाग फल पूरंक तथा सेस्फल सून प्राप्त नहीं होता है बेसम संख्या है कहलाती है बेसम संख्या है कहलाती है इसे ओ से प्रदर्सित करते हैं इसे ओ से प्रदर्सित करते हैं ओ बरावर डोट डोट माइनस साथ माइनस पाँच माइनस तीन एक तीन पाँच साथ डोट डोट इस तरीके से अब यहां भी बही एक बनेगा कौन सा बिसम प्राकृतिक संख्या है बिसम प्राकृतिक संख्या है तो जो आपके दिमाग में जो भ्रहम था वो भ्रहम हमने दूर कर दिया कि सम संख्या हैं कौन कौन सी होती है आप बोनते हो दो चार चाह आणर दस यह होती है तो निगेटिव भी समसंख्या हैं पॉजिटिव भी समसंख्या एँ सूने को अगर सामिल किया जाए तो सूने भी एक समसंख्या है लेकिन सम pivotik संख्या हुं की बात करते हैं तो गड़नाक्रत जो संख्याएं होती हैं धनात्मक पूरांक होती हैं उन्हें ही सामिल किया जाता है इसी के आदार पर बिसम प्राकरत संख्याएं कौन सी हैं सभी बिसम संख्याओं का समूः सभी बिसम संख्याओं का समूः जो एक से प्रारंब होता है तथा आरोई क्रम में है आरोई क्रम में बिसम प्राकरत संख्याओं का समूः कहलाता है कहलाता है इसे ओ प्लस से निरूपित करते हैं ओ प्लस से निरूपित करते हैं ओ प्लस बरावर एक तीन पांच साथ नो ग्यारे डॉट डॉट सोन इस तरीके से बिसम प्राकरत संख्याओं की गिंती होती है आगे देखेंगे आप अब आज जी संख्याएं बे संख्याएं जिनके केवल और केवल दो गुड़न खंड हों अर्थात एक और स्वैं से विभाजित हों अब हाज जी संख्याएं कहलाती है अब हाज जी संख्याएं कहलाती है बे संख्याएं जो खुद से कटें और खुदा से अब हाज जी संख्याएं कहलाती है खुद से कटें और खुदा से कटें अब हाज जी संख्याएं कहलाती है जैसे दो, तीन, पाँच, साथ, ग्यारा, तेरे, सत्रे, उन्निस, तेज, उन्तिस, एकतिस, सेंतिस, एकतालिस, तितालिस, सेंतालिस त्रेपन, उन्सट, एकसट, सरसट, एकत्तर, तेत्तर, उन्नियासी, त्रासी, नवासी, और सतानिवे काउंटिं करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर, नो, दस, ग्यारा, वारा, तेरा, चौदा, पंदा, सोरह, सत्रा, ठारा, उन्निस, बीस, एकतिस, बाइस, तेरे, चौईस, पच्चिस यह क्या है, अब हज संख्या है, अब आप यहीं से बिचार कर लीजिए, एक से सो तक पच्चिस, एक से पच्चास तक सोल है, एक से पच्चिस तक नो, अबहाज संख्या होती है, नोट लगा सकते हैं, एक न भाज संख्या है, एक न भाज संख्या है, न अबहाज संख्या है, एक क्या है, एक न तो भाज संख्या है, और ना ही अबहाज संख्या है, आप अगर डारेक्ट पहँचानना चाहते हैं, अब आज संख्याओं का रूल भी आपको चाहिए, तो रूल के जो डारेक्ट पहँचानने वाली कंडिसन है, वो 13, 17 और 19, ये तीन पहाड़े लगवग लगवग 90% प्रसनों को सॉल्व कर देते हैं, आप इन से काटके जरूद देख लीजिएगा इस टार्टिंग में, अगर इन से नहीं कटते हैं, तो 90% वो अबहाज संख संख्याओं की परिवासा हो गई, ठीक है, अवाज ये संख्याओं हैं, इसके बाद एड़े, बाद ये संख्याओं हैं, बे संख्याओं हैं, जिनके दो से अधिक, बाद ये संख्याओं हैं, बाद ये संख्याओं हैं, जैसे चार, तो चार के गुर्ण ख्याओं हैं, एक दो और चार, च्छे, च्छे के गुर्ण खंड के आओंगे, एक, दो, तीन और च्छे, आठ के गुर्ण खंड के आओंगे, एक, दो, चार और आठ, नो के गुर्ण खंड के आओंगे, एक, तीन और नो, दस के गुर्ण खंड के आओंगे, एक, दो, पाँच और दस, तब बे संख्याएं जिनके दो से अधिक गुर्ण खंड होते हैं, वो संख्याएं भाज्य संख्याएं कहलाती हैं, एक और स्वेम के अत्रिक्त, और किसी संख्या से भी अगर वो संख्या बेवाजित हो जाती है, तो वो कौन सी भाज्य संख्याएं कहलाती है आप समझ गए होंगे भाज्य संख्याओं की परिवासा नेस्ट वीडियो में आप देखेंगे आगे जो भी सेस बचे हुए हैं पूर संख्याएं पूरांक संख्याएं परमे संख्याएं अपरमे संख्याएं तब तक करो कुछ ऐसा दुनिया करना चाहे आपकी जैसा जैन्द